आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, study iq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों B B Lal की। B B Lal जिनको Padma Vibhushan अवार्ड दिया गया है, ramjanmabhoomi को खोजने वाले, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस देने वाले, हम इनकी बात करेंगे। सेपरेट वीडियो है। वैसे Padma Vibhushan अवार्ड्स पे मैंने एक और वीडियो बनाया है, जिन सात लेजेंड्स को ये अवार्ड मिला है उनके बारे में, उनके अचीवमेंट्स के बारे में सब बताया है, आप जरूर देखिएगा। फिलहाल हम बृजवासी लाल की बात करेंगे, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। यूपीएससी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं और अब हमने Test Series भी लॉन्च कर दिया, आप इसको जरूर अवेल करें। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, अगले महीने से मैं ट्रैवल करूंगा तो अपडेट्स डालूंगा यहाँ पे, मुझे आप फॉलो करें। बृजवासी लाल जिन्होंने 1975 में ramjanmabhoomi site को खोजा, उनको Padma Vibhushan दिया गया है। रिपब्लिक डे 26 जनवरी को ये पद्म अवार्ड्स जो है वो अनाउंस किए गए। टोटल 119 थे, आपको पता ही ना। सबसे पहले आता भारत रत्न, फिर आता Padma Vibhushan जो इस बार 7 लोगों को दिया, फिर पद्म भूषण और पद्मश्री, ये हमारे पद्म अवार्ड्स हैं। तो बृजवासी लाल की बात करेंगे करें तो 1968 से 72 तक डायरेक्टर थे, डायरेक्टर जनरल थे आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। और हड़प्पन की बात करें, हिंदू एपिक mahabharata की बात करें, रामायण की बात करें, सब जगह इन्होंने काम किया है। साथ ही साथ यूनेस्को की कमिटीज में भी ये रहे हैं। पद्म भूषण इनको 2000 में दिया गया था और अब इनको Padma Vibhushan मिला है। बाबरी मस्जिद के नीचे कुछ तो है, उसका एविडेंस दिया, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस दिया बृजवासी लाल ने। इनका जन्म 1921 में हुआ था झांसी, उत्तर प्रदेश में। अभी ये नई दिल्ली में रहते हैं। आर्कियोलॉजी में इनका इंटरेस्ट डेवलप हुआ इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से, फिर ये संस्कृत की मास्टर डिग्री ली। संस्कृत एक शानदार भाषा है दोस्तों, मेरे ख्याल में लैंग्वेज ऑफ द लैंग्वेजेस इसको बोला जाएगा। बहुत सारी लैंग्वेज संस्कृत से निकली हैं, पूरे यूनिवर्स को एक लाइन में संस्कृत बता देती है। बहुत छोटी लैंग्वेज है लेकिन वो सब कुछ समझा देगी। ठीक है, आप श्लोक देखें हमारे, जिस तरीके से एंशिएंट स्टडी स्ट्रक्चर है हमारा, वो पूरा संस्कृत में था। तो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से संस्कृत से इन्होंने मास्टर्स डिग्री ली। उसके बाद 1943 में एज अ ट्रेनी इन्होंने British archaeologist Mortimer Wheeler, Mortimer Wheeler की बात करें, इंस्टीट्यूट ऑफ लंदन इन्होंने फाउंड किया और बहुत गजब के आर्कियोलॉजिस्ट हैं। इनको ट्वेंटियथ सेंचुरी का ब्रिटिश का, ब्रिटेन का सबसे बड़ा आर्कियोलॉजिस्ट माना जाता है। बहुत कुछ इन्होंने खोजा, एक नई स्टडी दी कि किस तरीके से आप साउथ एशिया को स्टडी कर सकते हैं। फिर ये as an archaeologist from the site of Taxila, वहां से इन्होंने अपना करियर शुरू किया। 50 साल का इनका टोटल करियर रहा है दोस्तों, और अभी तक इन्होंने 150 रिसर्च पेपर्स, 50 से ज्यादा किताबें लिखी हैं नेशनल और इंटरनेशनल जर्नल्स में। सबसे नोटेबल किताब इनकी कौन सी है? The Saraswati flows continuity of Indian culture, published in 2002, Ram his historicity Mandir and Setu, evidence of literature archaeology and other sciences, जो 2008 तक पब्लिश हुआ। 50 साल का शानदार करियर रहा है।
लेकिन दोस्तों सबसे ज्यादा इनको किस चीज के बारे में जाना जाता है? Ramjanmabhoomi. 1950 से लेकर 1952 तक इन्होंने number of sites associated with Mahabharata, Mahabharata myth है नहीं है, हमेशा इसके पीछे डिबेट रही है। तो बहुत सारे इन्होंने एविडेंस दे दिए कि भैया देख लो, जो भी इसको गलत मानते थे तुम्हारे सामने एविडेंस है, आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है। Painted grey ware sites, Indo Gangetic divide, upper Yamuna Ganga Doab, यहां पे ढेर सारी पीजीडब्ल्यू जिसको बोला जाता है, फाइन ग्रे पॉटरी और गजब के ज्योमेट्रिकल पैटर्न्स, आयरन एज की बात है, वहां पे इन्होंने डिस्कवर किया। ऐसे ही आर्कियोलॉजी चलती है। देखिए हजारों साल पहले, अ, जो लोग यूज करते थे वो आज कहीं ना कहीं दबे हुए हैं। अब ये अगर बात करें पॉटरी हो गया या मेटल्स हो गया, ये तो कभी जाते हैं नहीं, उनको निकालना फिर उनको स्टडी करना बड़ा इंपॉर्टेंट काम है। तो ये इन्होंने किया। तो इंडो गैंजेटिक डिवाइड और अपर यमुना गंगा दोआब में पेंटेड ग्रे वेयर जो है, वॉर बोल रहा हूं, पेंटेड ग्रे वेयर साइट्स जो है इन्होंने डिस्कवर की है। फिर पेपर लिखा इन्होंने 1975 में, 20 साल बाद इन्होंने पेपर लिखा, in search of India's traditional past, light from the excavations at Hastinapur and Ayodhya. इन्होंने ये समराइज किया कि जो अवेलेबल आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है ये बताते हैं कि यस महाभारत स्टोरी का बेस है यहां पे, हालांकि इसको बहुत बढ़ा चढ़ा के बताया गया है। देखिए ये हो सकता है कि स्टोरीज रही हो, देखिए महाभारत तो हुआ ही है नो डाउट, लेकिन जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा हमने कुछ और भी ऐड किया। तो ये बोला गया है इन्होंने, इन्होंने समराइज किया कि जो आर्कियोलॉजिकल एविडेंस है, यस महाभारत हुई थी, लेकिन no doubt it got immensely inflated during the course of time. आगे देखते हैं, Ramjanmabhoomi की बात करें तो इन्होंने क्या बोला, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि 2002 में दोस्तों कोर्ट में एविडेंस के रूप में भी इसको पेश किया गया था। तो 1975 archaeological of the Ramayan sites, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स लेते हैं। देखिए प्रोजेक्ट्स होते हैं ना, आर्कियोलॉजी, आर्कियोलॉजिस्ट यही करते हैं। जैसे महाभारत है, महाभारत हुई कि नहीं आप कैसे पता लगा पाएंगे, आपको एविडेंस चाहिए, तो आप वो कैसे, थ्रू आर्कियोलॉजी आप खोदिए, आपको कुछ ना कुछ तो, जहां पे महाभारत, कुरुक्षेत्र में महाभारत हुई थी तो वहां पे आपको कुछ ना कुछ तो मिलेगा ही मिलेगा ना। तो 1975 में archaeology of the Ramayan sites, ये जो प्रोजेक्ट था जिसको फंड किया था ASI, Jivaji university Gwalior and the department of archaeology, project को 31 मार्च 1975 को इनॉग्रेट किया। 5 रामायण रिलेटेड साइट्स को एक्सकवेट किया गया, जिसमें ayodhya, भारद्वाज आश्रम, नंदीग्राम, चित्रकूट और श्रृंग-, श्रृंगावेरपुर। शुरुआत में तो दोस्तों ये था कि अभी तक they do not indicate the beginnings of the site, 8th century से पहले कुछ भी हमको फिलहाल नहीं मिला, लेकिन यस कॉइन्स, पॉटरी ayodhya में जरूर मिले हैं। टेंपल अभी तक इन्होंने कोई मंदिर था नहीं था ये पता नहीं चला, लेकिन 1990 में इन्होंने एक पिलर बेस्ड थ्योरी दी जो बाद में बीजेपी की मैगजीन मंथन में भी छपा।
उन्होंने यह बताया कि आज जहां पे बाबरी मस्जिद बना है ayodhya में, वहां पे टेंपल लाइक पिलर्स मिले हैं। जब खुदाई हुई तो वहां पे टेंपल लाइक पिलर्स मिले। 2008 इन्होंने किताब लिखी, Ram his historicity, Mandir and Setu, evidence of literature, archaeology and other sciences. अब ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। यहां पे इन्होंने लिखा है कि 12 स्टोन पिलर्स मिले हैं। हमारे जैसे आर्किटेक्चर था उसमें देवी देवताओं का, अ, मूर्ति होती थी, ठीक है, कढ़ाई होती थी, देवी देवताओं को कढ़ा जाता था पिलर्स में। आज भी अगर आप मंदिर में जाएंगे तो आप देखेंगे पिलर्स में देवी देवता होते हैं, उनकी मोटिव्स होते हैं। तो जो स्टोन पिलर्स मिले हैं, जो 12 स्टोन पिलर्स मिले, उनमें टिपिकल हिंदू मोटिव्स तो थे ही, साथ ही साथ हिंदू डाइटीज के भी फिगर थे। मतलब हिंदू मोटिव्स तो थे ही, है ना, कि जो हिंदू रिलीजन को सिग्निफाई करते हैं, लेकिन भगवान के भी फिगर्स थे। और ये सेल्फ एविडेंट है कि it was not the integral part of the masjid, मस्जिद का इंटीग्रल पार्ट नहीं थी, बट फॉरेन, बिल्कुल अलग थी। तो ये दिखाता है कि यस, बाबरी मस्जिद के नीचे पिलर्स तो थे, मंदिर तो था, मतलब इनकी थ्योरी के हिसाब से पिलर बेस्ड थ्योरी, और बाद में इसी को ही एविडेंस बना के कोर्ट में भी पेश किया गया। और फिर जो हिस्ट्री है आपके सामने ही है, 1990 से लेकर 2020 तक क्या हुआ वो सब मैंने ऑलरेडी कवर किया है, study iq पे कवर्ड है, आप जरूर देखिएगा। ये थे b b Lal Brajbasi लाल, वैसे शानदार आर्कियोलॉजिस्ट है, बहुत ही जबरदस्त नाम है आर्कियोलॉजी में इनका, और इन्होंने एक तरीके से उस लेगेसी को आगे बढ़ाया जो और भी बहुत महान आर्कियोलॉजिस्ट छोड़ के गए थे। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप इसको जरूर ज्वाइन करिएगा, 13,200 सब्सक्राइबर हैं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.